नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by Oximin group of companies, plots आसान मासिक किस्तों पर।
लॉ परीक्षा का बहिष्कार कर रहे छात्रों पर पुलिस ने किया लाठीचार्ज, रण क्षेत्र में तब्दील हुआ परीक्षा केंद्र। यात्रियों से भरी बस और हाईवा के बीच भीषण टक्कर, एक महिला की मौत, आधा दर्जन से अधिक यात्री हुए घायल। जमीन विवाद को लेकर नाथनगर में जमकर हुई गोलीबारी, ग्रामीणों में दहशत का माहौल। स्वच्छ व्यवहार सुंदर बिहार को लेकर जिला स्तरीय कार्यशाला का हुआ आयोजन, स्वच्छता का पढ़ाया पाठ। और पूरी हुई मन्नत तो बेटी को कमर पर बिठाकर कोलकाता के कमरिया बाबा धाम हुए रवाना, अनोखा कामर रहा आकर्षण का केंद्र। और अब खबरें विस्तार से। तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के बहुउद्देशीय प्रशाल में शुक्रवार को लॉ के छात्रों ने ही कानून की धज्जियां उड़ा दी और अपनी मर्यादा भूल गए। दरअसल गुरुवार को टीएनवी लॉ कॉलेज के छात्र नेता धर्मराज को कदाचार के आरोप में पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। इसी के विरोध में शुक्रवार को लॉ के कुछ छात्रों ने 3 वर्षीय लॉ कोर्स के सेमेस्टर 1 की परीक्षा का बहिष्कार करते हुए विश्वविद्यालय प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और केंद्राधीक्षक प्रोफेसर राम प्रवेश सिंह और परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर अरुण कुमार सिंह को हटाने की मांग करने लगे। इस दौरान ड्यूटी पर तैनात मजिस्ट्रेट मोहम्मद साबिर और वीक्षक आनंद मिश्रा से प्रदर्शनकारी छात्रों की तीखी नोकझोंक हुई। मौके पर मौजूद विश्वविद्यालय थानाध्यक्ष संजय कुमार सत्यार्थी और ललमटिया थाना प्रभारी बबलू कुमार ने छात्रों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन छात्र और उग्र हो गए। छात्र नेता सौरभ झा ने कहा कि नियम के विरुद्ध धर्मराज पर पुलिसिया कार्रवाई की गई है, जबकि लॉ की छात्राओं ने कहा कि न्याय नहीं मिला तो आंदोलन तेज किया जाएगा।
सबसे पहले मैं आपको सूचित करूं कि हम तमाम लोग छात्र टीएनबी लॉ कॉलेज से उपस्थित हूं और मैं पूर्व का छात्र हूं और मैं अपने छात्रों के प्रति अपने दिल और जान को समर्पित किया हुआ हूं। हमारे कल सेंटर पे धर्मराज सिंह नामक एक छात्र, जो कि सेमेस्टर 5 का छात्र है, वो एग्जाम दे रहा था। मैं आपको बताऊं कि पूर्व में ही कंट्रोलर और धर्मराज के बीच कई बार कहासुनी हुई थी और उन्होंने साफ रूप से अपने कार्यालय में धमकी दिया था धर्मराज सिंह को कि वक्त आने पर मैं तुम्हें देख लूंगा। और जब धर्मराज सिंह अपने सीट पर बैठ के एग्जाम दे रहा था तो उस समय कंट्रोलर आके उसके कॉपी इसलिए छीन लिया कि बगल में कहीं कोई पुर्जा मिला होगा उस।
के लिए नेक्स्ट टाइम से एग्जाम देगा और उसकी डेट निकालना पड़ेगा, तभी हम लोग एग्जाम देंगे, नहीं तो कोई एग्जाम नहीं देंगे।
वहीं करीब एक घंटा तक परीक्षा बाधित होने के बाद प्रशासन हरकत में आया और छात्रों को कैंपस खाली करने का आदेश दिया, लेकिन छात्र डटे रहे। इसके बाद नाथनगर सीओ राजेश कुमार और सदर एसडीओ आशीष नारायण ने माइकिंग कर कहा कि जो छात्र परीक्षा देना चाहते हैं वो परीक्षा दे सकते हैं, लेकिन एक बार फिर प्रदर्शनकारी छात्रों ने इसका जमकर विरोध करना शुरू कर दिया। इसके बाद पुलिस प्रशासन की मौजूदगी में लॉ के अधिकतर छात्र छात्राओं ने centre incharge doctor Keshkar Thakur, proctor professor Vilakshan Ravidas और प्रतिकुलपति प्रोफेसर रामयतन प्रसाद की निगरानी में परीक्षा दी। प्रतिकुलपति ने कहा। इसके बाद पुलिस प्रशासन की मौजूदगी में लॉ के अधिकतर छात्र छात्राओं ने centre incharge doctor Keshkar Thakur, proctor professor Vilakshan Ravidas और प्रतिकुलपति प्रोफेसर रामयतन प्रसाद की निगरानी में परीक्षा दी। प्रतिकुलपति ने कहा कि फिलहाल डॉक्टर केशकर ठाकुर को परीक्षा का सेंटर इंचार्ज बनाया गया है, लेकिन डॉक्टर केशकर सेंटर इंचार्ज बनाए जाने की बात से इनकार करते रहे।
उन लोगों ने मौखिक रूप से कहा कि चूंकि राम प्रवेश जी के बहन के हस्बैंड जो है जिया जी का देहांत हो गया, इसीलिए उनको रसद कर गए और वही वहाँ पर सीनियर आदमी थे, इसलिए उनको रखा गया।
कितने छात्र प्रेजेंट थे सर?
करीब करीब 131 थे और बाद में पूरे के पूरे।
वहीं दूसरी पाली की परीक्षा देने आए छात्रों को जब प्रदर्शनकारी छात्रों ने रोकना चाहा तो सदर एसडीओ और सिटी डीएसपी के तेवर तल्ख हो गए। इसके बाद धारा 144 उल्लंघन के मामले में एसडीएम आशीष नारायण ने लाठीचार्ज का आदेश दिया, जिसके बाद पुलिस जवानों ने परीक्षा का बहिष्कार कर रहे छात्रों पर जमकर लाठी चटकाई, जिसमें कई छात्र नेता समेत छात्रों को चोटें आई। इसके बाद ओल्ड पीजी कैंपस के दोनों गेट पर पुलिस बल की तैनाती की गई और अधिकारियों ने बहुउद्देशीय प्रशाल के चारों तरफ भ्रमण किया और प्रदर्शनकारियों को खदेड़ दिया। इसके बाद पूरा कैंपस खाली हो गया और छात्र छात्राओं ने शांतिपूर्ण माहौल में परीक्षा दी।
वहीं सदर एसडीओ आशीष नारायण और सिटी डीएसपी राजवंश सिंह ने कहा कि कानून तोड़ने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। मौके पर कई थाना की पुलिस मौजूद थी।
के छात्र नहीं थे जो परीक्षा बाधित कर रहे थे, वो कदाचार को प्रश्रय दे रहे थे और उसमें से कुछ लोग विद्यार्थी नहीं थे और न ही एग्जामिनी थे, एग्जामिनेशन देने भी नहीं आए हुए थे। उन लोगों को के द्वारा बच्चों को प्रवेश करने से रोका गया एग्जामिनेशन देने से, तो उन लोगों को एग्जामिनेशन परिसर से 100 मीटर दूर रहने का आदेश दिया गया और उन लोगों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज की जाएगी जिन लोगों ने एग्जामिनेशन को, परीक्षा को बाधित करने का कार्य किया है।
सर लाठी चार्ज।
क्योंकि प्रवेश करने से रोका जा रहा था, हल्का सा बल प्रयोग किया गया है।
आगे क्या कार्रवाई की जाएगी?
यहाँ परीक्षा चल रही है तो आज कुछ लोगों ने परीक्षा बाधित किया। 144 लागू है इस जो bhagalpur के द्वारा। फिर भी लोग मेन गेट जहाँ परीक्षा चल रही है वो नहीं दे रहे थे, तो हल्का बल प्रयोग करके एसडीएम की उपस्थिति में उनको हटाया गया।
आगे सर इस तरह की घटना ना हो, क्या व्यवस्था की जाएगी?
अब आगे जो होगा देखा जाएगा, पुलिस और मजिस्ट्रेट पर रहेंगे, जैसी स्थिति बनेगी। हम लोगों का काम है शांतिपूर्वक परीक्षा कराना और विधि व्यवस्था बनाए रखना। तो जैसे होगा आगे की बात आगे रहेगी।
bhagalpur के विक्रमशिला पुल जगतपुर के समीप शुक्रवार को यात्रियों से भरी बस और हाईवा के बीच टक्कर में एक महिला की मौत मौके पर ही हो गई, जबकि बस में सवार आधा दर्जन से अधिक यात्री गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस और स्थानीय लोगों ने घायलों को मायागंज अस्पताल में भर्ती कराया, जहां 4 की हालत गंभीर है। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि शिवाजी रथ bhagalpur से सहरसा जा रहा था। इसी दौरान जगतपुर के समीप हाईवा से टकराने के बाद बस का पिछला हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया। मृतक महिला की पहचान खगड़िया की बबीता देवी के रूप में हुई है। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों गाड़ी को जब्त कर जांच में जुट गई है। नाथनगर मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र शुक्रवार को दो पक्षों के बीच जमीनी विवाद को लेकर जमकर गोलीबारी हुई। घटना के बाद मधुसूदनपुर पुलिस को सूचना दी गई, लेकिन पुलिस घंटों बाद मौके पर पहुंची। गोलीबारी की घटना को लेकर ग्रामीणों में दहशत का माहौल बना हुआ है। पुलिस ने घटना स्थल के आसपास के घरों में छापेमारी की, लेकिन खाली हाथ लौटना पड़ा। वहीं पुलिस ने मौके से 2 जिंदा कारतूस और एक खोखा बरामद किया है। नाथनगर थानाध्यक्ष ने मामले की रिपोर्ट दर्ज कर कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। साथ ही घटना के बाबत बताया जा रहा है कि मधुसूदनपुर ओपी के दिग्घी काना बांध में दो पक्षों के बीच भारी गोलीबारी हुई है। मौके से पुलिस ने 2 मोटरसाइकिल जब्त किया है, साथ ही 4 संदिग्ध से पूछताछ कर रही है।
आज सुबह में ऐसी जानकारी मिली कि मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र में एक सरकारी ज़मीन है जिसको लेकर के पूर्व से विवाद चल रहा है। उसमें दो पक्षों के बीच में विवाद चल रहा है जो उस ज़मीन पे जबरन कब्जा करना चाहते हैं, तो उसी में एक पक्ष उस पर शायद कोई कार्य कर रहा था और उसी में फायरिंग की घटना घटित हुई है। वहाँ से पुलिस को खोखा बरामद हुआ है और इसमें जो शामिल जो लोग हैं उनकी पहचान की जा रही है और उसकी गिरफ्तारी के लिए विशेष टीम का गठन किया गया है। जल्दी उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
बिहार सरकार की 64 डिसमिल जमीन थी, उसमें कुछ परिवारों को द्वारा सड़क के रूप में प्रयोग किया जा रहा था, लेकिन उस बिहार सरकार के जमीन से सटे रैयती लैंड है और रैयती लैंड पे कार्य चल रही थी, परंतु जो बिहार सरकार का जो जमीन था उस पर भी अतिक्रमण किया जा रहा था और हमारे थाना प्रभारी को जब सूचना मिला तो उन्होंने जाकर काम रुकवाया था। पुनः कल ही काम रुकवाया गया था।
कल ना सर, कल ही काम रोका गया, आज फिर काम शुरू कैसे हो गया?
आज फिर काम शुरू, आज जैसे काम शुरू हुई तो हम लोगों को जानकारी मिली, हम लोगों ने स्पॉट पर गया, तत्काल काम बंद करा दिया गया है।
स्वच्छ व्यवहार सुंदर बिहार एवं स्वच्छ महोत्सव के अंतर्गत एक दिवसीय जिला स्तरीय उन्मुखीकरण सह कार्यशाला का आयोजन शुक्रवार को bhagalpur के डीआरडीए सभागार में किया गया। जिला जल एवं स्वच्छता समिति की ओर से स्वच्छ bhagalpur स्वस्थ bhagalpur को लेकर आयोजित कार्यशाला में डीडीसी सुनील कुमार, डीआरडीए निदेशक प्रमोद कुमार पांडे ने स्वच्छता एवं स्वास्थ्य को लेकर कई दिशा निर्देश दिए, जबकि civil surgeon doctor Vijay Kumar Singh, जिला अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी राहुल कुमार एवं आईसीडीएस सीडीपीओ अर्चना कुमारी ने अधिकारियों, कर्मियों एवं स्वच्छताग्राहियों को स्वच्छता एवं स्वस्थ रहने का पाठ पढ़ाया। घरों के साथ अपने आसपास में साफ सफाई रखने को महत्व देने से स्वास्थ्य बेहतर होने की बात कही, जबकि सरकार द्वारा लागू की गई योजनाओं को धरातल पर उतारकर स्वच्छता और बेहतर स्वास्थ्य की परिकल्पना को पूरी करने की बात कही गई। मौके पर स्वास्थ्य एवं स्वच्छ बिहार की मुहिम को पूरा करने के लिए सभी कर्मियों को महत्वपूर्ण जानकारी दी गई। आपने हमेशा बेटे के लिए मन्नत मांगते हुए काफ़ी लोगों को देखा होगा, लेकिन कम ऐसे मौके आते हैं जब कोई बेटी के जन्म के लिए मन्नत मांगता हो। हम बात कर रहे हैं कोलकाता के प्रकाश एवं उनकी टोली की, जो पिछले 9 वर्षों से प्रत्येक वर्ष विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला में sultanganj अजगैबीनाथ से गंगा जल लेकर देवघर बाबा वैद्यनाथ धाम जलाभिषेक करने जाते हैं।
इस वर्ष के कांवड़ यात्रा में शुक्रवार को sultanganj में एक अनोखा कांवड़ दिखा, जिस पर भगवान गणेश की प्रतिमा और एक 7 साल की बच्ची को लेकर कांवड़िया पूरी श्रद्धा एवं उल्लास से बाबा धाम के लिए रवाना हुए। नगाड़े की थाप पर झूमते कांवड़िया उत्तर वाहिनी गंगा का जल लेकर बोल बम के नारे के साथ देवघर की यात्रा शुरू की। दरअसल शिव भक्त प्रकाश ने बाबा बैद्यनाथ से एक पुत्री के जन्म की कामना की थी और 7 वर्ष पूर्व भोलेनाथ की कृपा से उनके घर एक पुत्री का जन्म हुआ। प्रकाश ने कहा कि बाबा के दरबार में पुत्री की कामना की जो पूरी हो गई और अब पुत्री 7 वर्ष की हो गई है, तो मन्नत के अनुसार पुत्री को कांवड़ पर बिठाकर बाबा के दरबार जा रहे हैं। प्रकाश की टोली में अमित, सोनू एवं अभिषेक के साथ कई युवा शामिल हैं जो बाबा को जलाभिषेक करने जा रहे हैं। एक ओर जहां सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान चला रही है, वहीं समाज में बेटियों के लिए की गई यह पहल की हर तरफ सराहना हो रही है। bhagalpur मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र रामपुर खुर्द पंचायत के मोहम्मदपुर गांव में फुलेश तांती के घर गैस सिलेंडर विस्फोट कर गया। विस्फोट इतना भयानक था कि पूरा मोहम्मदपुर इलाका दहल गया। इस घटना में फुलेश तांती की पत्नी मंजू देवी, बेटी पूजा कुमारी और बेटा रोहित कुमार गंभीर रूप से घायल हो गए। गैस सिलेंडर विस्फोट के बाद आग इतनी भयावह थी कि तकरीबन 1 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। इस घटना में बीच बचाव के दौरान रेलकर्मी टिंकू कुमार बुरी तरह झुलस गए। तकरीबन 2 घंटे तक लोगों ने फायर ब्रिगेड की टीम को फोन करते रहे, लेकिन दमकल की गाड़ी मौके पर नहीं पहुंची। घटना की जानकारी मिलते ही सीओ राजेश कुमार व मधुसूदनपुर पुलिस मौके पर पहुंची और हर संभव मदद का भरोसा दिलाया। सीओ ने कहा कि पीड़ित परिवार को आपदा के तहत सहायता राशि प्रदान किया जाएगा। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप बने रहिए SILK TV के साथ।
ऑक्सीमीन ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए लेकर आए हैं प्लॉट्स आसान मासिक किस्तों पर। स्टेट हाईवे के पास गोनूधाम और jagdishpur में 14,000 और 18,000 की आसान किस्तों पर। Oximin group of companies, Sikandarpur near Pani Tanki, Bhagalpur. Mobile number 7079446584, 8430075573।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं SILK TV. पूर्व केंद्रीय मंत्री सह Banka के पूर्व सांसद जयप्रकाश नारायण यादव ने श्रावणी मेला को लेकर जिलेबिया मोड़ से कांवरिया धर्मशाला तक कांवरियों को दी जा रही सुविधाओं की जानकारी ली। निरीक्षण के दौरान पूर्व मंत्री ने कहा कि कांवरिया पथ में सुविधाओं को और बेहतर करने की जरूरत है। कांवरिया पथ में पेयजल संकट की स्थिति गंभीर बनी हुई है। सरकार और प्रशासन को गंभीरता से लेना चाहिए। मौके पर प्रमुख संघ के जिलाध्यक्ष बमबम यादव, पूर्व प्रत्याशी जफरुल होदा, पूर्व पार्षद सहित काफी संख्या में राजद नेता मौजूद थे। Banka के बेलहर थाना क्षेत्र तरी मझगांव निवासी नीलकंठ मिश्रा की हत्या मामले में परिजनों ने गांव के 9 लोगों पर मामला दर्ज कराया था। घटना के 9 माह बीत जाने के बाद बेलहर पुलिस ने उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से नीलकंठ मिश्रा को जीवित बरामद किया है, जबकि नीलकंठ मिश्रा हत्या मामले में कई लोग जेल में बंद हैं। दरअसल 26 अक्टूबर 2018 को नीलकंठ मिश्रा की मां हेमा देवी के बयान पर गांव के ही गोरेलाल मिश्र, श्रवण मिश्र, रोहित मिश्र, मोहित मिश्र पर हत्या कर सबको गायब करने का आरोप लगाते हुए प्राथमिकी दर्ज कराने के लिए आवेदन दिया गया था, लेकिन थानेदार ने गुमशुदगी रिपोर्ट दर्ज करने की बात कही। इसके बाद डीआईजी विकास वैभव के निर्देश पर हत्या का मामला दर्ज किया गया था। पुलिस ने गुरुवार को गोरखपुर में संचालित स्वयंसेवी संस्था स्माइल होम से विक्षिप्त अवस्था में नीलकंठ मिश्रा को बरामद कर बेलहर पहुंची। श्रावणी मेला की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर नाथनगर थाना परिसर में नाथनगर इंस्पेक्टर अली साबरी के नेतृत्व में शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक में हिंदू मुस्लिम समुदाय के लोग उपस्थित थे। दोनों समुदाय के लोगों को आवश्यक दिशा निर्देश दिया गया। श्रद्धालुओं के बेहतर सुविधा के लिए पुलिस बल की तैनाती तथा नाथनगर के विभिन्न चौक चौराहों पर पुलिस की गश्ती के साथ sultanganj जाने वाले मार्गों में जगह जगह एरो बोर्ड लगाने को लेकर चर्चा हुई। मौके पर पप्पू यादव, निजाहत अंसारी, जुम्मन अंसारी, अशोक राय, नीलम देवी सहित शांति समिति के सदस्य मौजूद थे। तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय की लॉ परीक्षा में लगातार हो रहे हंगामे के बाद कुलपति प्रोफेसर लीला चंद्र साहा ने लॉ के छात्र छात्राओं से शांतिपूर्वक परीक्षा देने की अपील की है। कुलपति ने कहा कि इस तरह की घटना से विश्वविद्यालय की गरिमा धूमिल होती है।
छात्रों से अपील कर रहे हैं कि वो शांतिपूर्वक परीक्षा दें और छात्र अपनी गरिमा बनाए रखें।
लॉ के छात्र हैं, अगर शांतिपूर्वक परीक्षा नहीं देंगे तो उनकी डिग्री का क्या अस्तित्व रहेगा और समाज में क्या मैसेज जाएगा कि लॉ के छात्र चोरी करना चाहेंगे तो कैसा वकील बनेंगे और विश्वविद्यालय की गरिमा को क्या आघात पहुंचेगा। हम अपील करते हैं जनरल छात्रों से कि छात्र छात्राएं परीक्षा दें, किसी के बहकावे में नहीं आएँ। अगर एक दो छात्र या मुट्ठी भर के छात्र सारे लड़कों को रोकते हैं तो लड़कों को आगे आना चाहिए। जो सही मायने में छात्र छात्राएँ हैं, जिनको इसमें आगे बढ़ना है, लॉ करके आगे प्रैक्टिस करनी है या आगे उनकी नौकरी इस पर है, उन्हें आगे बढ़ना चाहिए, प्रतिरोध करना चाहिए। बहकावे में किसी के दो चार छात्रों के बहकावे में नहीं आना चाहिए। और आपका करियर आपके हाथों में है, अगर आप आगे नहीं बढ़ेंगे कोई दूसरा आपको मदद नहीं कर सकता है और आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। ये हम अपील करते हैं वैसे सभी छात्र छात्राओं से जो कि कोई बहकावे में आ रहे हैं वो परीक्षा दें, क्योंकि एक बार परीक्षा कैंसिल हो जाने के बाद बिना राजभवन की अनुमति की विश्वविद्यालय फिर परीक्षा नहीं ले सकती है। इसलिए जो छात्रों का परीक्षा छूट जाएगा वो परेशानी में पड़ जाएंगे। इसलिए कोई भी छात्र परीक्षा न छोड़े और परीक्षा में पूर्ण रूपेण अच्छी तरह सम्मिलित हों। और कदाचार मुक्त परीक्षा आपके लिए है, विश्वविद्यालय के लिए नहीं है। अगर लड़के कदाचार मुक्त परीक्षा नहीं देंगे तो अच्छे और ख़राब लड़कों में मतभेद कैसे पता चलेगा, दोनों का अंतर कैसे पता चलेगा? सही लड़के ज़्यादा नंबर लाएंगे, जो कम पढ़ेंगे लड़के कम लाएंगे। अगर कदाचार अलाउ हो जाएगा तो सारा चीज़ मिल जाएगा एक साथ। तो लड़कों को सही जगह पहुंचाने के लिए, सही मेरिट का ज्ञान दिलाने के लिए ही कदाचार मुक्त परीक्षा होती है। इसलिए सारे छात्र उसमें सम्मिलित हों।
Bhagalpur TNB law college में पार्ट 3 परीक्षा के दौरान एमएम कॉलेज की छात्रा को पैरवी और मिलने बुलाने के मामले में सेक्सुअल हरासमेंट सेल की टीम ने अपनी रिपोर्ट विश्वविद्यालय प्रशासन को सौंप दी है। रजिस्ट्रार कर्नल अरुण कुमार सिंह ने कहा कि मामले को अनुशासन कमेटी में भेजा गया है। रिपोर्ट आने पर आरोपियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
लॉ कॉलेज हमें रिपोर्ट आ गई है, जांच कमेटी ने रिपोर्ट मुझे दे दिया है और उसको हम भेज रहे हैं डिसिप्लिन कमेटी में। यूनिवर्सिटी का जो डिसिप्लिन कमेटी है उसमें दे रहे हैं और वो मुझे 2-3 दिन में उसके भी डिसिप्लिन कमेटी उसके बाद डिसाइड कर।
बर्ड फ्लू रोकथाम को लेकर पशुपालन विभाग की ओर से रैपिड रिस्पांस टीम का गठन किया गया है। जिला पशुपालन पदाधिकारी डॉक्टर राजेंद्र कुमार के निर्देश पर बर्ड फ्लू एवं इसके लक्षण की जांच को लेकर बिहार झारखंड के सीमावर्ती क्षेत्र में रैपिड रिस्पांस टीम द्वारा जांच की गई। टीम में सहायक कुक्कुट पदाधिकारी डॉक्टर अनिल कुमार, पशु चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर अंजलि कुमारी, डॉक्टर नरेंद्र कुमार एवं डॉक्टर हरिनंदन कुमार ने मुर्गा एवं मुर्गी की जांच कर नमूना एकत्र किया डॉक्टर अनिल कुमार ने कहा कि सभी नमूने को जांच के लिए पटना स्थित पशु स्वास्थ्य एवं उत्पादन संस्थान भेजा जाएगा। गौरतलब हो कि कुछ माह पूर्व झारखंड के सीमावर्ती क्षेत्रों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई थी, जिस पर प्रशासनिक सजगता से नियंत्रण किया गया था। bhagalpur प्रमंडलीय क्षेत्रीय कार्यक्रम इकाई की ओर से शुक्रवार को bhagalpur में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत वित्त एवं लेखा से संबंधित पदाधिकारियों एवं कर्मियों के वित्तीय प्रबंधन में क्षमता वर्धन के लिए 2 दिवसीय प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया गया। प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ स्वास्थ्य विभाग के क्षेत्रीय अपर निदेशक doctor Rajkishore Prasad, civil surgeon doctor Vijay Kumar Singh, RPM Arun Prakash, राष्ट्रीय प्रतिनिधि सोमेश कुमार, वर्ल्ड बैंक ग्रुप के रंजन कुमार, डीपीएम फैजान अशरफी एवं Banka के लेखा प्रबंधक सोमेश झा ने संयुक्त रूप से किया। इस दौरान जवाहरलाल नेहरू मेडिकल अस्पताल bhagalpur एवं Banka जिला स्वास्थ्य समिति एवं प्रखंड स्तर के सभी अस्पताल एवं स्वास्थ्य विभाग कार्यालय के लेखापाल एवं लेखाकर्मियों को विशेषज्ञों ने प्रशिक्षण दिया। जीएसटी समेत बैंकिंग, ऑनलाइन पेमेंट, सरकार की योजना के क्रियान्वयन से जुड़ी जटिलताओं के बारे में बताया गया। राज्य स्वास्थ्य समिति के निर्देश पर आयोजित प्रशिक्षण कार्यशाला में सभी लेखा पदाधिकारियों, लेखापालों एवं कर्मियों को क्षमता वर्धन के लिए विस्तृत जानकारी दी गई। सोमेश कुमार झा ने कहा कि सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं में लगातार बदलते ट्रेंड को देखते हुए अकाउंट से जुड़ी जानकारी दी जा रही है। मौके पर क्षेत्रीय लेखा प्रबंधक विजय कुमार, वरीय अंतरिक अंकेक्षण पदाधिकारी समेत लेखा से जुड़े कई पदाधिकारी, जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल एवं bhagalpur Banka के सभी प्रखंड अस्पतालों के लेखापाल एवं लेखाकर्मी मौजूद थे।
देखिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन जो कार्यक्रम है उसमें बहुत सारी राशियों का खर्च किया जाता है। तो राज्य स्तर से एक योजना बनाई गई है कि सभी प्रमंडल में जाएं और वहाँ पर जिले के अधीन और प्रखंड स्तर तक जितने भी लेखाकर्मी हैं, जिसमें लेखापाल, लेखा लिपिक वगैरह है, उनको जो है नित नया जो बदलता हुआ ट्रेंड है, अकाउंटिंग का ट्रेंड, टैक्सेशन का ट्रेंड, जैसे नए जीएसटी प्रावधान क्या है, टीडीएस का क्या प्रावधान है, लेखा के संबंध में क्या चुनौती है, ऑनलाइन जो पेमेंट बहुत सारी इंसेंटिव्स होते हैं उसमें क्या क्या परेशानियां आ रही है लोगों को और क्या सावधानी बरती जाए, इस चीज़ के उद्देश्य से जो है उनको क्षमता वर्धन किया जा रहा है यहाँ के लेखापालों का। और इसी क्रम में आज 2 दिवसीय कार्यक्रम है जो कि bhagalpur प्रमंडल के दोनों जिले bhagalpur और Banka दोनों के करीब 16 प्लस 13, मोटा मोटी 29 प्रखंड को हम लोग कवर कर रहे हैं।
bhagalpur नया बाजार स्थित राजकीय मदनलाल कन्या मध्य विद्यालय में शुक्रवार को Lions Club of Bhagalpur Silk City की ओर से डेंटल चेकअप कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में दंत रोग विशेषज्ञ डॉक्टर कुंदन शाह और डॉक्टर पीयूष कुमार ने छात्रों के दांतों की जांच की और आवश्यक परामर्श देते हुए नियमित रूप से दांतों की सफाई करने की बात कही। चेकअप से पूर्व लायंस सिल्क सिटी की अध्यक्षा अलका दुग्गड़, सचिव शंभू प्रसाद भगत सहित सभी सदस्यों ने बच्चों की नियमित रूप से स्वास्थ्य जांच कराने की बात करते हुए कहा कि स्कूल में जांच शिविर आयोजित करने से अधिक संख्या में बच्चों को इसका लाभ मिल पाता है। डॉक्टर कुंदन कुमार ने कहा कि अधिकतर बच्चों की दांतों में कीड़ा लगने और बदबू आने की समस्या देखी जा रही है। इसका मुख्य कारण चॉकलेट, केक, फास्ट फूड का अधिक सेवन करने से होता है। क्लब की अध्यक्षा अलका दुग्गल ने कहा कि बच्चों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए हेल्थ चेकअप कैंप का आयोजन किया गया है और जांच के बाद बच्चों के इलाज के लिए क्लब पहल करेगी। इस दौरान क्लब की ओर से दोनों डॉक्टरों को अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया गया। मौके पर अजीत जैन, मालू जैन, सीमा भगत, आभा अग्रवाल समेत कई सदस्य मौजूद थे।
हम लोग का प्रोग्राम है कि आज हम लोग यहाँ के स्कूल के बच्चों का डेंटल चेकअप कर रहे हैं और साथ में इन लोगों को कुछ फ्री दवाइयाँ और टूथपेस्ट, माउथ वॉश वगैरह भी बांटेंगे। हमारा मेन पर्पस है कि ये प्रोग्राम हम लोग कंटिन्यू हर 6 महीने में करेंगे ताकि हम <clears throat> बच्चों के दांतों की सुरक्षा की जा सके और जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत है, ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, जो कि बाहर से ट्रीटमेंट नहीं ले सकते हैं, उनको हमारी क्लब की तरफ से स्पॉन्सर करके इन डॉक्टर्स के क्लिनिक्स पे हम लोग ट्रीटमेंट दिलवाएं। मेन मोटो यही है कि इन लोगों का ट्रीटमेंट होना चाहिए। सिर्फ एक बार डेंटल चेकअप कर देने से कोई फ़ायदा नहीं है, उसको फुल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। भले ही हम 5 से 10 बच्चों का करें, पर कुछ बच्चों का हम लोग ट्रीटमेंट करना चाहेंगे क्लब की तरफ से।
विद्यालय में जो कि Lions Club of Bhagalpur Silk City द्वारा संयोजित किया गया था, उसमें मैं देख रहा हूँ कि छोटे छोटे बच्चों को एग्जामिन कर रहा हूँ। उसमें यह दिख रहा है कि सब बच्चों में कीड़ा, दांत में कीड़ा लगा हुआ है, किसी मुंह से बदबू आ रही है और बहुत अनेक तरह की बीमारियाँ देखी जा रही है। इसका मेन कारण है कि आजकल जो फास्ट फूड, स्टिकी सब्सटेंस जैसे चॉकलेट, पेस्ट्री, केक, ये सब का जो प्रचलन हुआ है उसके कारण ये बहुत कॉमन है। इसको रोका जा सकता है। अगर ये बीमारियाँ बढ़ जाती है तो उम्र के पहले ही दांत उखाड़ना, ये सब ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाते हैं, तो इसके लिए थोड़ा सा प्रिकॉशन बहुत ज़रूरी है कि बीमारियां ना बढ़े। तो इसके लिए थोड़ा सा मम्मी पापा, पेरेंट्स, ये सबको केयर करना पड़ेगा। एटलीस्ट मेजर केयर होता है कि अच्छे से ब्रशिंग करना और कुछ भी खाने के बाद अच्छे से मुंह की सफाई, मेनली कुल्ला, वो बहुत ज़रूरी है।
और अंत में चलते चलते एक बार फिर नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by Oximin group of companies, plots आसान मासिक किस्तों पर।
लॉ परीक्षा का बहिष्कार कर रहे छात्रों पर पुलिस ने किया लाठीचार्ज, रण क्षेत्र में तब्दील हुआ परीक्षा केंद्र। यात्रियों से भरी बस और हाईवा के बीच भीषण टक्कर, एक महिला की मौत, आधा दर्जन से अधिक यात्री हुए घायल। जमीन विवाद को लेकर नाथनगर में जमकर हुई गोलीबारी, ग्रामीणों में दहशत का माहौल। स्वच्छ व्यवहार सुंदर बिहार को लेकर जिला स्तरीय कार्यशाला का हुआ आयोजन, स्वच्छता का पढ़ाया पाठ। और पूरी हुई मन्नत तो बेटी को कमर पर बिठाकर कोलकाता के कमरिया बाबा धाम हुए रवाना, अनोखा कामर रहा आकर्षण का केंद्र। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए SILK TV के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।